दोस्तों, पिछले कुछ सालों में भारत और फ्रांस के बीच के जो डिफेंस टाई है वो कई गुना मजबूत हुआ है। पिछले कुछ सालों में भारत के द्वारा फ्रांस से कई सारे ताकतवर और एडवांस हथियारों को खरीदा गया है और इसे देखते हुए ही ये भी कहा जा रहा है कि भारत के लिए फ्रांस नेक्स्ट रशिया है। बेसिकली दोस्तों, फ्रांस भारत को अब ऐसे ऐसे हथियारों को लेकर भी ऑफर कर रहा है जो एक समय तक केवल मात्र रशिया ही भारत को देता था। अब दोस्तों, पिछले कुछ डीलों को ही अगर देखा जाए तो इनमें भारत के द्वारा फ्रांस से राफेल जैसे एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है और इवन कन्वेंशनल diesel-electric सबमरीनों को भी बड़े मात्रा में खरीदा जा चुका है। और भारत के कुछ एक्सपर्टों के तरफ से ये भी सजेस्ट किया जा रहा है कि भारत को अब फ्रांस के साथ मिलकर सुपर कैरियरों को भी बनाना चाहिए। और दोस्तों, एक तरफ जहां पे इन हथियारों को लेकर चर्चा हो ही रहा था तो वहीं पे हाल ही में chief of defence staff general Anil Chauhan के फ्रांस दौरे के दरमियान फ्रांस के तरफ से उनके सामने न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन के प्रोजेक्ट में कोलाबोरेशन को लेकर भी बातों को रखा गया। अब दोस्तों, रिपोर्टों के मुताबिक कुछ ही दिन पहले chief of defence staff general Anil Chauhan का फ्रांस का दौरा हुआ था। और दोस्तों, इस दौरे को भारत और फ्रांस के बीच के डिफेंस रिलेशनशिप को और मजबूत करने को लेकर एक प्रमुख दौरे के रूप में देखा जा रहा है, जबकि भारत और फ्रांस के बीच में कई सारे ऐसे डिफेंस डील है जो कि पाइपलाइन में है और उन डीलों को लेकर भी इस दौरे को काफी महत्वपूर्ण दौरे के रूप में देखा जा रहा है। इवन दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि सीडीएस के फ्रांस दौरे के दरमियान असल में उनके तरफ से फ्रांस के नेवल बेसेस का भी विजिट किया गया और बेसिकली ये विजिट फ्रांस के नेवल कैपेबिलिटी को देखने को लेके ही था। इवन अनिल चौहान के तरफ से जिस बेस का विजिट किया गया है असल में वो फ्रांस के नेवी के लिए सबसे महत्वपूर्ण बेसों में से एक है, क्योंकि यहाँ पे फ्रांस के परमाणु शक्ति संपूर्ण जहाजों को भी तैनात किया जाता है, जिनमें फ्रांस के nuclear power ballistic missile submarine भी है, जो कि फ्रांस के परमाणु शक्ति का एक प्रमुख जरिया भी है। और दोस्तों, ऐसे बेसेस के विजिट के बाद कई सारे मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि फ्रांस के तरफ से जो लंबे समय से भारत को न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन में मदद करने को लेकर ऑफर किया जा रहा है, शायद अब भारत उन ऑफरों के तहत अपने सोच विचार को आगे बढ़ाए। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि भारत असल में Project-75 अल्फा के अंतर्गत करीब करीब छह न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को अपने बेड़े के लिए इंडिजीनियस तरीके से बनाना चाहता है और इन सबमरीनों में भारत की तरफ से कई तरीके की इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज का उपयोग किया जाना है। और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि फ्रांस की तरफ से ऑलरेडी Project-75 अल्फा में अपने न्यूक्लियर पावर सबमरीनों के कुछ नॉन न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी देने को लेकर ऑफर किया गया है, जिनमें पंप जेट प्रोपल्सन सिस्टम सबसे प्रमुख है। यहाँ पे आप लोगों को यह भी बता दूं कि पंप जेट प्रोपल्सन सिस्टम आधुनिक सबमरीनों का one of the most important part होता है, जो कि सबमरीनों को स्टेल्थी भी रखता है और सबमरीनों को अधिक शक्ति भी प्रदान करता है। और भारत अपने नया जनरेशन के सबमरीन में असल में इन टेक्नोलॉजियों को चाहता है, जो केवल मात्र ये Project-75 अल्फा में ही उपयोग नहीं होगा, बल्कि इसके साथ साथ प्रोजेक्ट 76।
मतलब इंडिजीनियस डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के प्रोजेक्ट में भी आने वाले समय में भारत की तरफ से इस्तेमाल किया जाना है। दोस्तों, भारत की तरफ से ऑलरेडी अपने अरिहंत क्लास के न्यूक्लियर पावर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को निर्माण करके ये साबित किया जा चुका है कि भारत अपने खुद के सबमरीनों के जरूरतों को पूरा करने का क्षमता रखता है, लेकिन बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों के बाद भारत को अब अटैक सबमरीनों का भी आवश्यकता है। हालांकि अब तक अटैक सबमरीनों के जरूरतों को पूरा करने के लिए भारत के द्वारा लगातार रशिया से सबमरीनों को लीज में लिया जा रहा था, पर करेंटली भारत के पास ऐसे कोई भी अटैक सबमरीन नहीं है। और कुछ रिपोर्टों में दावा यह भी किया जा रहा है कि साल 2019 में भारत और रशिया के बीच में जो अकुला थ्री सबमरीन को लेकर एक समझौता हुआ था, शायद भारत की तरफ से उसे स्क्रैप भी कर दिया जाए। ऐसे में न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन के महत्व Indian Navy के लिए और बढ़ जाएगा। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक साल 2015 में ही गवर्नमेंट की तरफ से न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को निर्माण करने को लेकर अनुमति दिया जा चुका है और कुछ लेवल में इसके ऊपर काम भी शुरू हो चुका है। हालांकि अब तक एक्चुअल कंस्ट्रक्शन का काम शुरू नहीं हुआ है और एक्चुअल कंस्ट्रक्शन से पहले डीआरडीओ और नेवल डिजाइन ब्यूरो के तरफ से इन सबमरीनों में इस्तेमाल किए जाने वाले कंपोनेंटों को हासिल किया जा रहा है ताकि सबमरीनों के डिजाइन और डेवलपमेंट के दरमियान किसी भी तरीके का कोई डिले ना हो। इवन रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि साल 2030 से पहले भारत की तरफ से इन सबमरीनों के कंस्ट्रक्शन के काम को शुरू कर दिया जाएगा, जिससे कि नेक्स्ट दशक तक भारत के पास अपने खुद के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन हो। दोस्तों, मीडिया रिपोर्टों के मुताबिक करीबन छह से सात हजार टन वजन के ये जो सबमरीन है, इसमें कई तरीके के हथियार जैसे कि क्रूज मिसाइल और लैंड अटैक क्रूज मिसाइलों का भी उपयोग किया जाएगा और इसमें टॉर्पेडो ट्यूब भी रहेगा और 190 मेगावाट वाले रिएक्टरों का भी उपयोग इसमें किया जाएगा। और फिलहाल अगर फ्रांस और भारत के बीच के रिलेशनशिप को देखा जाए तो फ्रांस की तरफ से भारत के सामने जिस तरीके के डिफेंस इक्विपमेंटों को लेकर ऑफर रखा जा रहा है उसे देखते हुए तो यही लग रहा है कि फ्रांस की तरफ से भी भारत के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को निर्माण करने में किसी भी तरीके के मदद का कमी नहीं किया जाएगा। ऊपर से ऑलरेडी फ्रांस की मदद से भारत अपने बेड़े के लिए छह डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों को बना चुका है और तीन और अतिरिक्त सबमरीनों को भारत के द्वारा खरीदा जा रहा है जो कि भारत में ही बनेगा, जिससे कि एक तरीके से ऐसे सबमरीनों के प्रोजेक्ट में फ्रांस और भारत के जो पार्टनरशिप है वो और मजबूत होगा। और दोस्तों, एक तरफ जहां पे फ्रांस भारत को न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों में मदद करने को लेकर बार बार पेशकश कर रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ भारत की तरफ से अनमैंड सबमरीनों के काम को लेकर भी तेज रफ्तार लाया गया है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि जो नेक्स्ट जनरेशन के एक्सएल यूयूवी या फिर कहे तो अंडर वाटर अनमैंड सबमरीन है, उसके प्रोजेक्ट को भारत की तरफ से फास्ट फॉरवर्ड किया गया है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि एक्सएल यूयूवी या फिर कहे तो extra large unmanned under water vehicle Indian Navy के one of the most ambitious project है, जो कि Indian Navy को केवल मात्र अंडर वाटर कैपेबिलिटी को ही मजबूत करने में मदद नहीं करेगा, बल्कि Indian Navy को इस तरीके के व्हीकलों को लेके सेल्फ रिलायंस भी बनाएगा। रिपोर्ट के मुताबिक ऑलरेडी इस प्रोजेक्ट को लेकर साल 2023 के जनवरी महीने में अप्रूवल इन प्रिंसिपल मिल चुका है और इस अप्रूवल इन प्रिंसिपल के अंतर्गत साल 2025 तक इन सबमरीनों के प्रोटोटाइपों को तैयार किया जाना है। वहीं पर रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि ऐसे प्रोटोटाइपों को निर्माण करने के बाद टोटल ऐसे 12 एक्सएल यूयूवी अंडर वाटर व्हीकलों को तैयार किया जाएगा, जो कि Indian Navy के अंडर वाटर कैपेबिलिटी या फिर कहे तो अंडर वाटर वॉरफेयर को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। बेसिकली दोस्तों, भारत की तरफ से ये जो एक्सएल यूयूवी को तैयार किया जा रहा है, ये कोई ordinary unmanned under water vehicle या फिर अनमैंड सबमरीन नहीं है, बल्कि ये किसी भी इस तरीके के सबमरीनों के मुकाबले में आकार में काफी बड़ा और काफी अधिक क्षमता वाला सबमरीन होगा। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि इसमें एक्सटेंसिव सेंसर सूट का उपयोग किया जाएगा, जिनमें की कई तरीके के सेंसर्स और flank array sonar, even towed array sonar और बो सोनार के साथ साथ अंडर वाटर सर्वेलेंस कैपेबिलिटी के लिए कई तरीके के और भी सेंसर्स का उपयोग किया जाएगा। इसके अलावा इसमें मल्टी बीम इको साउंडर और सब बॉटम प्रोफाइलिंग भी इक्विपमेंट का इस्तेमाल किया जाएगा और कॉलिजन अवेयरनेस सोनार का भी उपयोग किया जाएगा। एक तरीके से आप कह सकते हैं कि ऐसे जो सबमरीन है ये असल में इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंटों का भंडार होगा, जबकि इसके अलावा इसमें लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन इक्विपमेंट मतलब सेटकॉम मतलब सैटेलाइट कम्युनिकेशन इक्विपमेंटों को भी जोड़ा जाएगा, जो कि डाटा रिले और कमांड और लॉन्ग डिस्टेंस में कम्युनिकेशन को अंजाम दे सके, जिसका सिंपल मतलब यह है कि इस तरीके के जो सबमरीन है ये काफी लंबे रेंज में काम करेगा। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि इन सबमरीनों के रोल को लेकर भी कई तरीके के खबर आ रहा है, जिनमें बताया जा रहा है कि इन सबमरीनों को नेवी के द्वारा मल्टी मिशन पर्पोज में इस्तेमाल किया जाएगा, जिनमें सबसे प्रमुख तो है इंटेलिजेंस सर्वेलेंस और रिकॉनेसेंस, जबकि इसके अलावा इन सबमरीनों का उपयोग anti submarine warfare, anti surface warfare और माइन काउंटर मेजर वॉरफेयर में भी किया जा सकेगा। मतलब दोस्तों, इन सबमरीनों के द्वारा दुश्मन के सबमरीनों के ऊपर भी हमला किया जा सकेगा, दुश्मन के जहाजों के ऊपर भी हमला किया जा सकेगा और दुश्मन द्वारा बिछाया गया माइनों को भी डिटेक्ट करके उसे नष्ट किया जा सकेगा। फिलहाल दोस्तों, एक्सएल यूयूवी को लेके ज्यादा कुछ खबर तो पब्लिक में अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो खबर अवेलेबल है उसके मुताबिक इसका वजन करीब करीब 10 टन के आसपास होगा और इसमें दो पाँच सौ तैंतीस मिलीमीटर के टॉर्पेडो ट्यूब होगा। ये 8 नॉट के मैक्सिमम स्पीड में जहां पे ट्रैवल कर सकेगा, तो वहीं पे इसके जो क्रूज स्पीड है वो करीब करीब 4 नॉट के आसपास रहेगा और इसमें लिथियम आयन बैटरी का उपयोग किया जाएगा, जिसके सहारे ये 45 डेज तक पानी के नीचे रह सकेगा। इवन इसमें fuel base air independent propulsion systems का भी उपयोग किया जा सकता है। कुल मिला के दोस्तों अगर देखा जाए तो ये काफी बड़े आकार के, काफी ताकतवर और काफी आधुनिक सबमरीन के रूप में डेवलप किया जा रहा है और 12 ऐसे सबमरीन अगर Indian Navy के लिए डेवलप किया जा रहा है तो नो डाउट इससे Indian Navy के अंडर वाटर कैपेबिलिटी में मजबूती तो आएगा ही, साथ में इंडिया को जो सबमरीनों के कमी है उसे भी काफी हद तक इससे दूर किया जा सकता है। लेकिन दोस्तों एक्चुअल सबमरीनों का शायद कमी ये सबमरीन कभी दूर ना कर सके और भारत को जिस तर्ज पे एक्सएल यूयूवी को बनाया जा रहा है उसी तर्ज पे अपने खुद के diesel-electric submarine और न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों के प्रोजेक्टों के ऊपर भी काम करना पड़ेगा। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि फ्रांस के मदद से भारत की तरफ से क्या सच में न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीनों को निर्माण किया जाएगा या नहीं? कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।